हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाइए। आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। और सभी विद्यार्थियों के लिए डेली साढ़े बारह बजे एक शानदार क्लास आती है और उस क्लास में हम बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं, हर दिन क्वेश्चंस करते हैं, मज़ा आएगा आपको। साथ के साथ मेरा नया फाउंडेशन बैच शुरू हो गया है, आज से ही आप जल्दी से जुड़ जाइए। प्रैक्टिस बैच आएगा, फिर 25 तारीख से मेन बैच आपके सामने आने वाला है। सो अपनी तैयारी को आप अलग लेवल पर ले जा सकते हैं। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, मैथ रीजनिंग जीके इंग्लिश सभी सब्जेक्ट आपको मिलेंगी। 24 महीने 12 महीने का कोर्स लेना है और Sahil ten as a code लगा देना है। अब जैसे ही आप साहिल टेन लगाओगे, अप्लाई करके डिस्काउंट आपको मिलेगा मिलेगा, ठीक है। चलिए, और <clears throat> प्रोसीड टू पेपर जाकर आपको सारी चीज़ें बेहतर बनानी है, अपने क्रेडिट पॉइंट को अपने रिडीम कर लेना है, ठीक है मेरे दोस्तों। Sahil ten as a referral code लगाकर Unacademy पर अगर आप किसी भी कैटेगरी में जुड़ते हैं तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो सभी विद्यार्थी जुड़े और बढ़िया तरीके से अपना ये रात को मॉक टेस्ट होता है, ये जरूर लगाएं, ये बहुत काम आने वाला है। साथ के साथ साढ़े छः बजे ग्यारह बजे वाली क्लास का टेस्ट होता है, वो भी आप दें, जो मज़ा आएगा आपको, खुद को ही आपको रैंक इंप्रूव होगी, सब कुछ अच्छे से लगेगा, है ना। चलिए, ग्यारह बजे जो मेरी क्लास हुई है उसका पार्ट छः हुआ है, लेक्चर नंबर फोर्टी सिक्स, तो आप इसको भी कवर कर सकते हैं। अभी एक प्यारा सा क्वेश्चन है, चलिए इसको करते हैं जो होमवर्क में मैंने दिया था, ठीक है। <coughs> आइए, एक मिश्र धातु में निकल है, कॉपर है और एल्यूमिनियम है। निकल, कॉपर और एल्यूमिनियम आठ अनुपात सात अनुपात पाँच के अनुपात में है। दूसरा मिश्र धातु है जिसमें निकल, कॉपर और एल्यूमिनियम और लोहे आ, में निकल, एल्यूमिनियम और लोहे का अनुपात है। निकल, एल्यूमिनियम और आयरन छः अनुपात चार अनुपात दो के अनुपात में है। तीसरा मिश्र धातु है इसमें एल्यूमिनियम और निकल, एल्यूमिनियम और निकल वो कितना है, दो अनुपात तीन है, ठीक है भाई, ठीक है। यदि आपसे बोला जा रहा है कि सभी मिश्र धातु एक साथ मिलाए जाते हैं और प्रत्येक का समान वजन लेने पर नए मिश्र धातु में निकल, तांबा, एल्यूमिनियम, लोहे का अनुपात, तो कितना प्यारा क्वेश्चन है। तो पहले समान वजन बाती बांटिए, तो ये हो रहा है सर बीस अनुपात दस और दो बारह अनुपात और पांच अनुपात। तो मैं ये कहता हूं सर साठ ऐसा है, इसे बारह से गुणा करो, इसको पांच से गुणा करो और इसको करो तीन से गुणा, आपका मामला सेट हो जाएगा। क्या सबको बराबर कर दिया भाई? हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है हम उस कॉन्सेप्ट को फॉलो करेंगे। अब बोला जा रहा है कि आपको निकालना है निकल, तो निकल देखो यहां से निकलेगा आठ तिया चौबीस और निकल यहां से निकलेगा छह पंजे तीस।
वहां से निकलेगा बारह तिया छत्तीस, तो कुल मिलाकर ये हो गया छह और चार दस, तीन तीन छह और तीन नौ, नब्बे, तो नब्बे तो हो गया निकल। उसके बाद अपने पास आ गया तांबा। तांबे की बात अगर हम करते हैं तो इक्कीस यहाँ तांबा है, कॉपर, और कहीं कॉपर नहीं है, तो नब्बे इक्कीस देखना, तो आंसर आ जा रहा है। अभी देख लेते हैं एल्यूमिनियम कहाँ से आएगा, पाँच तिया पंद्रह और पाँच चौके बीस और बारह दूनी चौबीस, तो फिफ्टी नाइन, तो नब्बे इक्कीस और फिफ्टी नाइन, नब्बे इक्कीस और फिफ्टी नाइन। चलो अब लास्ट और देख लेते हैं क्या, लोहा, लोहा केवल क्या है, दस है, तो आंसर आ गया ए। तो क्वेश्चन कैसा लगा, दिखने में लेंदी है लेकिन बड़ा मजेदार है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कैसे होगा। देखिए मधु एक एक्टिवा 30 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से चलाती है और अपने गंतव्य पर 6 घंटे में पहुंच जाती है। कविता वही दूरी 4 घंटे में तय करती है। यदि मधु अपनी औसत गति 10 किलोमीटर बढ़ाती है तो कविता अपनी गति 5 किलोमीटर बढ़ाती है, तो उनके द्वारा गंतव्य तक पहुंचने में समय का अंतर बताओ। भाई कहानी यही है कि अगर आपको बोला जा रहा है कि जो मधु है वो टाइम ले रही है 6 घंटे और जो कविता है वो टाइम ले रही है 4 घंटे, ये आपके टाइम का रेशो टाइम है। अब यहाँ टाइम का रेशो हो जाएगा तीन अनुपात दो, तो स्पीड का रेशो क्या हो जाएगा सर, स्पीड का रेशो हो जाएगा दो अनुपात तीन। सुन रहे हो ना मेरी बात? Yes sir. अब भाई दूरी तो पता लग गई, तीस की रफ्तार से चल रही है मधु और छह घंटे में पहुंचती है, यानी कि 180 किलोमीटर है दूरी, तो वो उसको साइड में रख दो। अब यहां से हमारे पास क्या निकल कर आ गई सर, मधु की रफ्तार तीस है तो एक बराबर पंद्रह, तो ये हो जाएगा पैंतालीस, तो कविता की रफ्तार हो गई पैंतालीस। अब क्या बोला जा रहा है, मधु अपनी रफ्तार को दस बढ़ा दे, यानी कि चालीस कर दिया, और कविता पांच, कविता अपनी रफ्तार को पांच बढ़ा दे यानी कि पचास, तो टाइम का अंतर कितना होगा? तो भाई 180, 180 में डिवाइड कर दो, माइनस कर दो, 180 को कॉमन ले लो, 50 माइनस का 40 बटे 200, 2000 जो भी है, और ये 180। अब ये आंसर है भाई। अब सॉल्व करना क्या आ रहा है, सॉल्व करने पर जीरो से जीरो कट रहा है, ये आ रहा है 180 बटे दो सौ, और यहाँ पर मैंने साठ का गुणा कर दिया, चौवन मिनट आंसर आ गया। ये क्योंकि घंटे में चल रहा था ना, तो 54 मिनट आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो ये काफी प्यारा प्रश्न हो जाता है, और ये क्वेश्चन है ना पेपर में आते ही आते हैं, आप देख लेना चाहे। <coughs> नेक्स्ट, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। पांच वस्तुओं का औसत भार 200 ग्राम है, यदि दो और वस्तुओं को शामिल कर दिया जाए तो 210 हो जाता है, तो दो नई वस्तुओं का, तो मैंने कहा ओल्ड औसत इतना है, पांच के बाद आपनी जो वस्तुएं हो गई सात हो गई और 10 ग्राम बढ़ जाता है, तो 200 प्लस सात पंजे पैंतीस, तो 235 ग्राम आपका राइट आंसर आ गया, बी आंसर हो गया भाई।
अर्धगोले और शंकु के आधार बराबर है, यानी कि एक अर्धगोला है और एक शंकु है, एक शंकु के आधार बराबर हैं, इनकी ऊंचाइयां भी बराबर हैं, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात बता दो। यानी कि भाई अर्धगोला है, यही शंकु है, इस तरह से वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, इसका जो एरिया हो जाएगा भाई आधार बराबर है तो रेडियस और ये भी रेडियस बराबर होगी, ऊंचाई भी रेडियस के बराबर ही है, क्योंकि इसकी ऊंचाई भी आर है और ये भी वही है, उसी हिसाब से चल रहा है। तो ये हो जाएगा रूट टू आर। ये होता है वक्र पृष्ठीय टू पाई आर स्क्वायर अनुपात, इसका हो जाएगा पाई आर एल। तो आर इस पाई से पाई कट गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया, आंसर आया रूट टू अनुपात एक, सी रूट टू अनुपात एक। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, करके बताइए।
अरे पूरा पूरा हो गया यार, है बताओ, पूरा क्वेश्चन बता दिया, साउंड ही नहीं था। आइए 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 दोबारा से देखते हैं, दोबारा से बताते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। आ जाइए। तो यहाँ पर हम ये देख लेते हैं कि आठ परसेंट की रेट है और अर्धवार्षिक है, तो रेट को तो आधा कर दो। किस किस को बिना साउंड के भी समझ में आ गया, और समय को तीन गुना मतलब दुगना कर दिया। तो यहाँ हम जानते हैं सर ये होता है एक बटे पच्चीस। तो यहाँ हम कहते हैं भाई देखो पच्चीस से छब्बीस अगर आ गया ना तो तुम सबसे ज्यादा अंडरस्टैंडेबल बन चुके हो मेरे साथ में, यही सबसे बड़ी खास बात है। कानों में आवाजें गूंजती हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास कितना आ रहा है सर, पंद्रह छह सौ पच्चीस आ रहा है।
और सत्रह पाँच सौ छिहत्तर आ रहा है। पंद्रह छः सौ पच्चीस, सत्रह पाँच सौ छिहत्तर, तो पंद्रह छः सौ पच्चीस किसके बराबर है, सैंतीस हजार पाँच सौ के। तो अभी मैंने जब ये निकाला तो अभी आपको पता लग गया था कि ये दो पॉइंट चार आया, दो पॉइंट चार ही तो आ रहा था। दो पॉइंट चार का जब आप गुणा करोगे तो अब आपको हिसाब किताब देखना है कि क्या निकल कर आ रहा है, ठीक है। तो दो पॉइंट चार से गुणा करेंगे तो कितना निकल कर आया, बयासी वाला। तो आंसर कितना होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। <clears throat> चलिए <clears throat> नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए कैसे करोगे, आंसर दीजिएगा। चलिए कैसे करेंगे, छह संख्याओं का औसत इतना है, उनमें से दो का औसत इतना है, अन्य दो का औसत इतना है, तो शेष संख्याओं का कितना होगा। भाई देखो छह संख्याओं का कितना है, तीन पॉइंट पिचानवे, दो संख्याओं का कितना है तीन पॉइंट चार, बाकी की दो संख्याओं का कितना है तीन पॉइंट पिचासी, तो अन्य दो संख्याओं का कितना निकालते हैं। तो ये इससे कितना हो गया, आप ये देख रहे हो कि ये जो है ये अपना कितना कम है, पचपन कम है, पॉइंट पचपन, पॉइंट पचपन इंटू दो, ये इससे कितना कम है, पॉइंट दस इंटू दो, तो ये कितना आ गया सर, माइनस का एक सौ दस यानी कि एक पॉइंट वन जीरो और माइनस का पॉइंट बीस, तो ये कितना हो गया, माइनस का एक पॉइंट तीस। अब ये बढ़ेगा इसमें क्योंकि प्लस में आएगा एक पॉइंट तीस इंटू दो यानी कि पॉइंट पैंसठ, तो तीन पॉइंट पचानवे से पॉइंट पैंसठ की जब वृद्धि कर दोगे ना तो पाँच और पाँच दस, पंद्रह और एक सोलह, चार पॉइंट छः आंसर आ गया, फोर पॉइंट सिक्स, जिसका भी आंसर है वो सही है। नेक्स्ट, आराम से करके बताइए क्या होगा आगे, ये लीजिए।
चलिए 414 को ए बी सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि ए को बी तथा सी को मिलाकर मिलने वाले धन का एक बटे दो के बराबर मिलता है और बी को ए तथा सी को मिलाकर मिलने वाले धन का दो बटे तीन के बराबर मिलता है। हाँ, कहानी यही है कि तीन और दो पांच है और दो और एक तीन है। अब बराबर होना ही जरूरी है, तो यहाँ पांच का गुणा करो, यहाँ करो तीन का, और पांच का गुणा करोगे तो ए आ जाएगा पांच, बी निकल जाएगा आपका कितना छह, और ये अपना पंद्रह है तो सी हो जाएगा कितना चार। तो पांच छह और चार। अब बोला जा रहा है सर ए का भाग बता दीजिए कितना होगा, अभी निकाल देते हैं। तो यहाँ बांटना चार सौ चौदह रुपया है आपको, तो पंद्रह रेशो है ना, यही आ रहा है ना, पंद्रह रेशो बराबर अगर आपका चार सौ चौदह है तो यहां से अगर आप देख रहे हो तो तीन से तो जा रहा है पांच बार, तो तीन से जाएगा तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन अट्ठे चौबीस, पांच रेशो बराबर एक सौ अड़तीस। तो ए का हिस्सा ही पूछा गया है, पांच रेशो की वैल्यू ही निकालनी है, तो डायरेक्टली वन थर्टी एट आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, मजा आ रहा है ना करने में? चलो करके बताओ अगला प्रश्न, फिर अच्छे से करना है ना। <coughs> कैसे करेंगे देखो, एक कार्य को आठ आदमी छत्तीस दिनों में पूरा करते हैं, उन यदि उनके साथ चार और आदमी मिल जाए, बारह हो गए, तो उसी कार्य के दो बटे तीन को कितने दिन में होगा? तो भाई देखो चार तिया बारह, चार दूनी आठ, तीन से काटा बारह बार, बारह दूनी चौबीस, three by two x, x बराबर सोलह। सी।
करिए अगला क्वेश्चन। देखिए कैसे करेंगे। किसी साड़ी का अंकित मूल्य दो सौ पच्चीस रुपए है। अंकित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट देने के पश्चात दुकानदार को अठारह रुपए का लाभ होता है, यानी कि बीस परसेंट की छूट यानी कि पांच से चार, पांच बराबर अगर आपका दो सौ पच्चीस है तो पांच चौके बीस बचे दो पचम पच्चीस, तो पैंतालीस इंटू चार करेंगे तो एक सौ अस्सी में बेच रहा हूं और अठारह रुपए का लाभ कमा रहा हूं, तो यानी कि खरीदा कितने में होगा, अठारह का लाभ है, खरीदा मैंने कितने में होगा, एक सौ बासठ में, तभी तो अठारह का लाभ हुआ, कॉमन सेंस है। तो यहां से आप देख सकते हैं इंटू सौ। तो अब जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो <clears throat> देखिए कट रहा है क्या, कितनी बार जा रहा है, नौ बार, तो ये आंसर आएगा कितना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आइए, क्या बोला जा रहा है भाई, एक कार कुछ दूरी साढ़े चार घंटों में तय कर सकती है सर, यदि 25 किलोमीटर बढ़ा दिया जाए ना तो वही दूरी डेढ़ घंटे कम लगता है, यानी कि पहले स्पीड x थी, अब स्पीड आपने x प्लस पच्चीस कर दी। तो बात वैसे भी कर सकते हो और टाइम के हिसाब से भी कर सकते हो। खैर जैसे कि पहले मान लो अपना साढ़े चार घंटा लग रहा है, अब डेढ़ घंटे कम लग रहा है यानी कि तीन घंटे लग रहे हैं, चार दूनी आठ ये हो गया सर नौ बटे दो यानी कि नौ अनुपात छह का टाइम है, तीन तिया नौ तीन दूनी छह, ये टाइम का रेशो है, स्पीड का रेशो होगा दो से तीन, तो पच्चीस बढ़ा दी ना भाई, तो एक बराबर अगर पच्चीस है तो पच्चीस दूनी पचास पहले थी, ऐसे करो ये ज्यादा अच्छा है, पहले पचास थी अब पिचहत्तर हो गई। नेक्स्ट करो अगला प्रश्न। उड़ीसा में बुक कब आएगा? बिल्कुल आ जाएगा, ऑनलाइन भी मंगा सकते हो और, और अपने बुक सेलर से बोल देना वो मंगा लेंगे, है ना।
देखिए चतुष्कोणीय मैदान है जिसका चौड़ाई उसकी लंबाई से साठ परसेंट है, लंबाई से साठ परसेंट है, यानी कि लंबाई अगर पांच है तो उसकी जो चौड़ाई है वो तीन होगी। मैदान का परिमाप आपको दे रखा है, यानी कि आपका जो परिमाप है वो है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी कि आठ एक्स बराबर आपका आठ सौ, यानी कि एक्स बराबर निकल कर आ गया पचास। तो मैदान का क्षेत्रफल कितना होगा, पंद्रह इंटू पच्चीस सौ, तो पंद्रह इंटू पच्चीस करेंगे तो पंद्रह पाँच पचहत्तर, कैरी आया सात, सैंतीस हजार पाँच सौ, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करो भाई, क्या आंसर आता है जल्दी से बताओ। देखिए तीन व्यक्ति हैं पी क्यू आर, उनकी वर्तमान आयु का अनुपात दे रखा है छह सात और नौ, पांच साल के पश्चात ये हो जाता है। मैं तो ये चाहता हूं कि वर्तमान में कितना होगा, तो इक्यासी में से पंद्रह घटा दो आप, तो ग्यारह में से पांच गया तो छह और सात में से एक गया तो छियासठ, यानी कि ये कितना हो गया सर, नौ और सात सोलह, सोलह और छह बाईस बराबर आपका छियासठ है, तो एक बराबर आपका तीन हो गया, आर क्यू हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन। बहुत अच्छे यार, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन करिए। देखो क्या होगा भाई, चौबीस सेवों को ऐसे दो भागों में बांटा जाता है जहां पहले का आठ गुना दूसरे के छह गुने में जोड़ा जाए तो योग एक सौ चौहत्तर हो जाए। तो पहले का आठ गुना कर रहे हो तो मैं तो दोनों का ही छह गुना करूंगा, यानी कि चौबीस इंटू छह करने पर एक सौ चौवालीस होना चाहिए था, लेकिन ये तो एक सौ चौहत्तर हुआ। तीस का फर्क क्यों आया? क्योंकि दो की चक्कर में आपने कम कर दिया पहले सेवों को तीस, तो ये वाले होंगे पंद्रह और ये वाला हिस्सा होगा, पहला हिस्सा ही तो पूछा है, पंद्रह आंसर आ गया। तो कौन सा बात जिंदाबाद? जे एस एम जिंदाबाद।
दो के वजह से ही तो तीस का फर्क आया, अगर सारे छह होते तो चौबीस सेवों का मूल्य एक सौ चौवालीस हो जाता। नेक्स्ट <clears throat> चलिए, दिए गए आंकड़ों की माध्यिका क्या है सर? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। एन बराबर अगर चौदह है तो माध्यिका होगी सातवां प्लस आठवां बटे दो। चलिए अब सातवां पद क्या होगा? सबसे छोटे से लेके चलिए आप। सबसे छोटू आदमी कहाँ है? बोले सर एक ये कटेगा एक। दूसरे के पास चलते हैं, ये भी छोटू है दो। तीसरे के पास चलते हैं तीन। आसपास के जो दिख रहे हैं वो काटते चलो यार। तीन सौ तेरह चार, अभी तो पहुंचना सात तक है अपन को, तो काटते चलो। चार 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 पांच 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 छः। अभी देखना कोई गड़बड़ तो नहीं हो गया ना। हम्म हम्म हम्म। अब अगला सात ही आएगा। अब सात कौन है? तीन सौ बासठ ही है सर। और उसका अगला आठ कौन है? चार सौ सत्तर। तीन सौ बासठ प्लस चार सौ सत्तर आपके सामने है। तो यहाँ आपका जो आंसर आने वाला है वो चार सौ सोलह ही आएगा, क्योंकि बन रहा है दो बटे दो करना है, चार सौ सोलह। क्लियर है? अरे मजा आया नहीं आया बताओ। ठीक है चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। <clears throat> अल्कोहल का मूल्य तीन पॉइंट पांच रुपए प्रति लीटर है और केरोसिन का मूल्य ढाई रुपए प्रति लीटर है। अब इन दोनों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि इतने में बेच लूं? तो तीन पॉइंट पांच, दो पॉइंट पांच, बीच में आया दो पॉइंट पचहत्तर। कहानी क्या चल रही है? पॉइंट पच्चीस और पॉइंट पचहत्तर, एक अनुपात तीन, एक अनुपात तीन यानी कि विकल्प नंबर बी का आप चयन करेंगे। ठीक है, ये बात। अगला क्वेश्चन करिए और लाइक वाइक खींच के करते जाइए, वो जरूरी है। देखो ऐसा कुछ बात नहीं है लेकिन जरूरी है। हाँ <clears throat> चलिए, ए बी किसी वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र ओ है, वृत्त की जीवा सी डी है, बी ओ सी आपका 120 है, तो ए डी सी कितना होगा? चलिए सर, ए बी आपके वृत्त का व्यास है सर, ए बी अगर आपके वृत्त का व्यास है, ओ इसका केंद्र है, सी डी जीवा है, वृत्त की जीवा जो है सी डी है, तो बी ओ सी, बी ओ सी, तो बी ओ सी, या ये भी हो सकता है अगर मैं इसको सी डी मान रहा हूं तो ये वाला बी ओ सी 120 है, ठीक है, मान सकते हैं। ए डी सी कितना हो जाएगा, A D C, A D C, तो ये अगर ये है तो ये वाला और ये वाला बराबर होगा ना, तो इसके सामने अगर बी, ये अगर 120 था पूरा, ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने जो निकल कर आ रहा है, हाँ बेसिक चल रहा है सुबह सर, ऑब्जेक्शन क्वेश्चन कहाँ भेजे, मेरे को टेलीग्राम पर भेज दो भाई, है ना। <coughs> देखते हैं, देखो मैं दोबारा से इसको दिखाता हूँ आपको साफ साफ। यहाँ पर मैंने क्या मान लिया, सीडी मान लिया, ठीक है ना। अब देखना कैसे करेंगे अपन। बोले सर ये अपना ए बी है, ये तो ए बी हो गया, और ये आपने सी डी माना है, बी ओ सी, ये अपना ओ केंद्र है, बी ओ सी ये अपना 120 है, सुन रहे हो ना? हम्म, ठीक है, ये 60 हो जाएगा, अपने आप ही हो जाना है, उसमें आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। अब एडीसी निकालना है अपन को, निकालते हैं, देखिए देखिए कैसे निकालते हैं, देखिए। तो सर एडीसी निकालना है, यानी कि एडीसी, एडीसी ये वाला कोण, तो ये एडीसी कहाँ है, ये रहा, ये आप निकालिए सर। अब मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ओबीसी कितना हो जाएगा अपने पास, ओबीसी, ये वाला अगर कोण आप निकालना चाहते हो तो ये ओबीसी जो अपने पास है ये भी निश्चित तौर पर तीस तीस हो जाएगा, ये भी तीस और ये भी तीस। क्यों? क्योंकि ये 120 है ना, तो बचे हुए ये त्रिज्या हो गई, ये भी त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, तो ये भी तीस डिग्री हो गया, ये भी तीस हो गया, ठीक है। चलिए अब आप एक चीज जानते हो कि सर ये जो कोण है, अगर मैं इसके द्वारा अर्धवृत्त पर बना हुआ कोण पूछता हूं तो ये नब्बे होगा, तो ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा साठ। अगर आपका ये साठ हो गया और ये साठ हो गया तो ये भी साठ हो गया, अपने आप ही हो गया ये साठ। आपको क्या निकालना है, एडीसी, यानी कि ये वाला एंगल आपको निकालना है एडीसी। तो ये वाला एंगल आपको पता है कि भाई इस तरह से जब चल रहा है तो ये नाइन एक सौ बीस हो गया एंगल डी, और इसमें से ये जाएगा तो ये बचेगा तीस बचेगा ये तो, क्योंकि ये साठ है, ये नब्बे है, ये तीस बच गया। थर्टी आंसर आएगा भाई, थर्टी इसका राइट आंसर आ रहा है। आप लोगों का क्या आ रहा है साठ, जो कि गलत है। थर्टी इसका राइट आंसर है। रा, राहुल कह रहा है सर ग्रुप डी का आपका थ्योरेटिकल क्लास नहीं मिल रहा है, क्यों नहीं मिलेगा भाई? हाँ। एक बच्चा कह रहा है मनीष यादव, अरे सर क्वेश्चन पांच देखो आंसर आठ होगा। <clears throat> देखते हैं भाई मनीष बहुत देर बाद जाग के इसने पूरा घर सबसे मोहल्ले में पूछ के आया है। अच्छा भाई मनीष कह रहा है आंसर आठ होगा, आप क्या जवाब देना चाहेंगे? है मनीष, अब क्या कहें तुम्हारा, आप एक बार और ट्राई कर लो, जिससे हो जाए तो बढ़िया है, फिर नहीं तो हमारा तो सोलह आ गया है, है ना। अगला क्वेश्चन आप करिए, इस प्रश्न का उत्तर क्या दोगे बताओ जल्दी। <coughs> चलिए यहां पर ये आपके सामने आया। अब कॉन्सेप्ट बस यही कह रहा है कि यार कॉस एक्स बराबर कितना है, one minus cos square x. अब यहां से ये स्पष्ट हो गया सर कॉस एक्स बराबर कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। कॉस एक्स बराबर क्या हो जाएगा? हाँ मेरी थोड़ी सी तबीयत खराब है, बोलते हैं तो ज़्यादा जोर पड़ता है क्या, लेकिन कोई बात नहीं, आप पढ़ाई पर ध्यान दो। अब यहाँ पर जो कहानी है ना सर, उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे ना तो आपको बड़ा मजा आने वाला है। बोले सर कहानी क्या है? कहानी ये है कि साइन, ये जो है ना, ये sine four plus sine four plus sine square x का होल क्यूब है। पता है कैसे पता चल? क्योंकि ये बारह आ रहा है और ये छह आ रहा है, तो यहां तभी आएगा जब ऐसे बनेगा sine four plus sine square x का होल क्यूब, और जो माइनस का वन है वो वहीं रहेगा, उसको छेड़िएगा नहीं।
बहुत बढ़िया सर, ये आपको पता लग जाएगा क्योंकि थ्री आ गया, थ्री आ गया तो three A B into A plus B याद है, बस वही कॉन्सेप्ट। तो सर यहां से क्या हो गया, यहां से ये हो गया कि कॉस एक्स बराबर अगर साइन स्क्वायर एक्स है तो साइन की पावर फोर एक्स बराबर कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स। इन दोनों को अगर जोड़ते हो तो ये वन के बराबर है, तो वन का क्यूब माइनस वन यानी कि जीरो आंसर होगा, शून्य आपका राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट, अब किसी के माइनस वन आ रहे हैं बेमतलब ही। <coughs> इसका जवाब दो भाई, फटाफट से दे दो। देखिए कि दो रेलगाड़ियों की चाल का जो चाल है वो छह अनुपात सात के अनुपात में है। दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में 336 किलोमीटर चले तो पहली रेलगाड़ी की चाल, अब कोई बात ही नहीं है इसमें, यानी कि 336 बटे चार कर रहे हो तो पहले चाल निकाल लो, तो ये हो गया सर चार अट्ठे बत्तीस और अपने पास आ गया चार चौके सोलह, बारह सत्ते चौरासी, तो बारह छिंग बहत्तर आ गया answer, seventy two, option number B right answer होगा। नेक्स्ट, और ये लास्ट है, जल्दी से करके बताओ क्या आंसर आ जाएगा। हाँ बिल्कुल मिलेगी, झारखंड में क्यों नहीं मिलेगी, हर जगह मिलेगी, लेकिन आस, अपने आसपास वाले क्षेत्र में जो भी आ, दुकानदार हैं या शॉपकीपर्स हैं, आप उन पे जाके संपर्क करिए और फोटो दिखा दीजिए, भाई ये मंगाओ। क्योंकि क्या करते हैं कुछ लोग मंगाते नहीं है, है ना, जानबूझ के भाई कोई नहीं, क्योंकि आजकल सब ऑनलाइन मंगा रहे हैं, लेकिन वहाँ 99 का ही है, है ना, फायदा ये है। देखिए तो वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे इसमें से घटाने पर एक पूर्ण वर्ग बन जाती है सर? तो वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे इसमें से घटाने पर पूर्ण वर्ग बन जाएगी? तो आप ये दिमाग लगाइए कि ऐसी कौन सी संख्या है जो इसके स्क्वायर के पास होगा। तो अगर आप ये देखते हो कि 111 तो 111 तो ये एक से ही स्टार्ट हो रहा है तो 122 है ना, और 222 लोगे तो वो 400 पे चला जाएगा, राइट। सो आपको अपना दिमाग बिल्कुल सेंटर में रखना है कि भाई कुछ भी ऐसा नहीं करना कि आप गड़बड़ कर दो। तो आपको ये देखना है कि किसके पास में है। तो सर देखो 110 का अगर आप देखते हो तो ये हो जाता है 12100, ठीक है। 111 का अगर आप देखोगे ना तो कितना हो जाएगा 122, देख रहे हो ना, 122 और 121 तो 123 21, 112 का अगर आप देखते हो तो क्या हो जाता है, 124, 125, 44। 113 का देखोगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस और एक सौ सत्ताईस, सिक्सटी नाइन, ठीक है। हम्म, और 114 का देखोगे तो कितना हो जाएगा, 128 या 129, 96। इसी के पास में आ रहा है बिल्कुल, ये 13,000 पहुंच गया और ये पहुंच गया, तो कितना फर्क है, 222 का। तो आपको यही बोलना जा रहा है ना कि इसमें से क्या घटाऊं, इसमें से 222 घटा दो, ये आ जाएगा। बी आंसर है आप। क्लियर है क्या? चलिए, करंट जब, जब शिप होगा ना तब अपने आप अपडेट हो जाएगा। मेरी बात हो गई है ना, उनका सिस्टम ही वही है कि जब शिप होता है तभी अपडेट करते हैं वो, है ना, जिससे कि उनके डैशबोर्ड में वो दिखे कि अलाउ करना है ना, तो आप उसके परेशान मत हो। ठीक है भाई, क्वेश्चन कैसे लगे जल्दी से बताओ। ये सत्रहवां, अठारहवां, उन्नीस, बीस, ये आपके क्या है, ये आपके होमवर्क में प्रश्न है, कल करेंगे सुबह ग्यारह बजे मैंने आपको पढ़ाया है। एनटीपीसी ग्रुप डी के लिए मॉक टेस्ट नंबर तैंतीस आपका होगा आज रात को आठ बजे, साढ़े छह बजे टेस्ट होगा सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास का। ये Unacademy पर होंगी, लिंक कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा और टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा। आपको बस लगातार अपने आप को तैयार रखना है, चीजों को और भी बेहतर बनाते जाना है। Unacademy लर्निंग ऐप पर साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। जैसे साहिल टेन लगाओगे अनलॉक कर देना, चीजें आपके लिए हो जाएंगी। मेरा नया कोर्स आ रहा है, न्यू मेरा कोर्स लॉन्च हो गया है, ये ध्यान रखिए। और नया जो कोर्स है वो सत्रह तारीख से आज, आज से ही आ रहा है और पच्चीस तारीख से भी आ रहा है। तो जुड़िए, आज ही जुड़िए और बढ़िया तरीके से पढ़ाई करिए। Unacademy लर्नर ऐप पर जाइए, एसएससी एग्जाम पर जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर चौबीस महीने का कोर्स लेकर साहिल टेन कोड लगाकर जुड़ सकते हैं। सभी सब्जेक्ट आपको मिलेगी, क्लास में आप मेरे से बात कर पाओगे, सारे फीचर्स आपको मिलेंगे। तो साहिल टेन कोड लगाकर आज ही Unacademy पर जुड़िए, जिससे कि मेरा जो अपकमिंग कोर्स है, यानी कि जो आ रहा है या आ चुका है, सत्रह तारीख से आज प्रैक्टिस बैच स्टार्ट है और वार्म अप जो मैच होते हैं उसी तरह से, और पच्चीस से अपना पूरा होगा। तो मजे से जुड़िए और आस्क के डाउट फीचर, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। अगस्त के जितने भी ऑफर्स हैं वो मिलेंगे। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है तुरंत, अत्यंत जुड़िएगा मेरे साथ और एग्जाम को क्वालिफाई करिए भाई पढ़ाई करके, ठीक है। कॉम्बैट में अगर पार्टिसिपेट करते हैं तो भी साहिल टेन लगाइए आप। तो take care, all the very best. मिलते हैं साढ़े छह बजे टेस्ट में और रात को आठ बजे मॉक टेस्ट में, है ना। Love you all. Book English version में कब होगा भाई? इंग्लिश हिंदी दोनों ही है भाई, लिखा हुआ है बाइलिंगुअल, तुम पढ़ना नहीं जान रहे हो बताओ, उस कवर पे लिखा हुआ है बाइलिंगुअल, तो बाइलिंगुअल का मतलब होता है दोनों लैंग्वेज में। चलिए नेक्स्ट।